Hello everyone, Gillz Mentor के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका वेलकम करता हूं। RICRUITMENT_NOTIFICATION में मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक अपडेट लेकर आया हूं। बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है ये आप सबके लिए। पूरी जानकारी आपको बताऊंगा, कौन-कौन इस भर्ती में फॉर्म भर सकता है, क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और आपका फॉर्म कैसे भरा जाएगा, फिर सिलेक्शन कैसे होगा, फॉर्म के साथ फीस कितनी भरनी है, पूरी जानकारी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि आप तक ऐसी सरकारी नौकरी के संबंध में अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे तो आप इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हमारे Instagram, TELEGRAM, व्हाट्सएप ग्रुप पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट अपडेट्स और मैगजीन्स और फ्री में स्टडी मटेरियल फॉरवर्ड किया जाता है, जिसकी जानकारी आप ले सकते हैं। Gillz Mentor की टीम ने PSPCL यानी पंजाब गवर्नमेंट के सभी पेपर्स के लिए टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी है, जिसकी पूरी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या आप हमारी ऑफिशियली वेबसाइट है Gillz Mentor test dot com पर जाकर पूरी जानकारी आप ले सकते हैं। मैं आपको लेकर चलता हूं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर, वहां देखते हैं ज़्यादा जानकारी क्या है। दोस्तों ये नोटिफिकेशन है Central Board of Secondary Education यानी CBSE बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है। मैं कह सकता हूं कि 2019 के एंड में एक और आपके लिए गुड न्यूज़ है। जितने भी कैंडिडेट्स किसी न किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए लगे हाथ एक और गुड न्यूज़ है। पूरी जानकारी आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर आपको अलग-अलग फील्ड में वैकेंसीज दी गई हैं। सबसे पहले बात करते हैं तो असिस्टेंट सेक्रेटरी, सेक्रेटरी की पोस्ट है, अ, सेक्रेटरी की पोस्ट है, जिसमें कि 14 वैकेंसीज हैं। असिस्टेंट सेक्रेटरी आईटी में टोटल चार पोस्ट, सात पोस्टें हैं। एनालिस्ट की बात करें तो 14 पोस्टें हैं और जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की बात करें तो 8 पोस्ट हैं। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले कॉलम के अंदर आपको एज दे रखी है, उसके बाद में टोटल पोस्ट दे रखी है और बीच में कैटेगरी वाइज हैं, तो आप प्रॉपरली देख सकते हैं जिस भी कैटेगरी में आपने फॉर्म भरना है। इन सभी पहली जहां तक बात करते हैं कि 4 पोस्टें जो स्टार्ट की हैं, इसमें ई, ई, ई एस एम कैंडिडेट्स हैं जो, उनके लिए यहाँ पर एन ए की सर्विसेज दे रखी हैं, ध्यान रखिएगा आप। इसके अलावा जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर में टोटल 8 पोस्ट हैं, 30 साल तक आपकी उम्र होनी चाहिए। सीनियर असिस्टेंट में 30 साल तक आपकी उम्र होनी चाहिए और टोटल पोस्ट हैं वो 60 पोस्ट हैं, 60 पोस्टें हैं यहाँ पर। स्टेनोग्राफर में 27 साल तक की आपकी उम्र रखी और 25 साल तक आपकी क्या होनी चाहिए, 25 पोस्ट होनी चाहिए, 27 साल तक आपकी उम्र रखी गई है। अकाउंटेंट में बात करते हैं तो 6 पोस्टें यहाँ पर रखी गई हैं, टोटल 30 साल आपकी एज होनी चाहिए। जूनियर असिस्टेंट की बात करते हैं तो 204 यहाँ पर पोस्ट होनी चाहिए, 27 साल आपकी एज रखी गई है। इसके अलावा जैसे बात करते हैं कि 19 पोस्टें रखी गई हैं जूनियर अकाउंटेंट के लिए, टोटल 27 एज साल की उम्र तक आप फॉर्म भर सकते हैं। अब यानी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए प्यारे बंधुओं यहाँ पर जो पूरी जानकारी इन्होंने दे रखी है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं कि क्या क्या कोड आपको भरना होगा जब भी आप अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे।
अब मैं आपको बताऊंगा कि सबसे पहले जो आपसे सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन होगा मेरे प्यारे दोस्तों रिटन एग्जाम के जरिए, सीबीटी टेस्ट होगा और सीबीटी के जरिए ही आपकी जो मेरिट बनेगी उसी बेस पर आपका आगे सिलेक्शन रखा जाएगा। खासतौर पर ध्यान रखना होगा कि जो आपकी पोस्टिंग होगी वो आपको रीजनल सेंटर में होगी और सेंट्रल गवर्नमेंट की रीजनल सेंटर यहाँ पर आपको कॉलम नंबर टू में दे रखा है। Ajmer, Allahabad, Bhubaneswar, Bhopal, Bengaluru, Chennai, Chandigarh, Dehradun, Guwahati, Noida, Patna, Panchkula, Pune and Kakinada and Thiruvananthapuram particular यहाँ पर आपको गिवन है। रजिस्ट्रेशन की बात है तो फिफ्टींथ ऑफ नवंबर से लेकर 16 दिसंबर के बीच में आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा जो अब बात करते हैं कि आपके लिए पर्टिकुलर क्वालिफिकेशन क्या-क्या होनी चाहिए, जहां तक ये बात है सबसे इंपॉर्टेंट आपको जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा। सबसे पहली पोस्ट है उसके लिए बता देना चाहता हूं कि यहाँ पर जो असिस्टेंट सेक्रेटरी के लिए हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन के साथ में मैक्सिमम आपके पास गवर्नमेंट एरिया में काम किए होने का तजर्बा होना जरूरी है। डिजायरेबल बात इन्होंने मांगी है तो मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, university in the public administration और मैनेजमेंट के अंदर, and good working in Hindi and English होना चाहिए और आपको जनरल अवेयरनेस की जानकारी होनी चाहिए और कम एज लिमिट है वो चालीस साल तक आपको दे रखा है। As per the rule regulation of Indian government S C S T को जो छूट मिलती है उम्र में पाँच साल तीन साल वो यथावत रहेगी। असिस्टेंट सेक्रेटरी जो आईटी है उसके लिए या बीटेक होनी चाहिए या एमएससी आईटी होनी चाहिए, बीसीए एमसीए होनी चाहिए, वो कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं और आपके पास जो एक्सपीरियंस है वो आपके पास यहाँ पर इंपॉर्टेंट होगा, वो ज़रूरी है। एनालिस्ट में बात करते हैं तो बीटेक कैंडिडेट्स के पास होनी चाहिए, एमसीए है या एमएससी आईटी है वो कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं और कम से कम पाँच साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना जरूरी है। हिंदी ट्रांसलेटर की बात करते हैं तो हिंदी टू इंग्लिश और इंग्लिश टू हिंदी दोनों ट्रांसलेटर आपको आनी चाहिए, ट्रांसलेशन करना आना चाहिए। इसके लिए कम से कम आपके पास मास्टर डिग्री होनी जरूरी है, ये ध्यान रखिएगा। और अगर आप हिंदी के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो खास तौर पर ग्रेजुएशन में प्लस आपके पास मास्टर डिग्री में हिंदी होना कंपलसरी है। मेरे प्यारे बंधु, इसके अलावा देख लेते हैं कि सीनियर असिस्टेंट यानी यूडीसी पोस्ट है तो यूडीसी पोस्ट के लिए क्या है, टोटल आपको पर्टिकुलर जहां तक बात है साठ पोस्टें दे रखी हैं। आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और आपको टाइपिंग स्पीड आनी चाहिए कम से कम चालीस वर्ड पर मिनट है। और इसके अलावा आपका स्किल टेस्ट में बात करते हैं तो आपको विंडो विंडो है, एमएस ऑफिस है, नेट है, हैंड, जो हेडलिंग दे रखा है of large database, internet, HTML और वेब पेज डिज़ाइन, ये सब आपको आने चाहिए, ठीक है। डिजायरेबल इन्होंने रखा है कि जो कैंडिडेट 50 परसेंट कम से कम मार्क्स ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या कंप्यूटर एप्लीकेशन या इंफॉर्मेशन ओ लेवल सर्टिफिकेट में कर रखे हैं तो वो फॉर्म भर सकते हैं। तीन साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है, किसी भी आपके पास फील्ड का है, एक मैक्सिमम उम्र तीस साल आपकी होनी चाहिए। स्टेनोग्राफर की बात करते हैं तो बैचलर डिग्री के साथ साथ में आपके पास स्किल नॉर्म्स होने जरूरी हैं और इसमें आपको 10 मिनट में 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड के हिसाब से इन्होंने डिजायरेबल दे रखी है। अकाउंटेंट में बात करते हैं तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास। इसके अलावा आपके पास यानी स्टेट, स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आपको वर्क करने का तजर्बा होना चाहिए। एलडीसी पोस्ट का कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास जरूरी है।
और इसी के साथ में जूनियर असिस्टेंट और जूनियर अकाउंटेंट की है, तो पर्टिकुलर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके पूरी हिदायतें और रूल रेगुलेशन पढ़ सकते हैं। मैंने आपको बता दिया फॉर्म कैसे भरना है। अब जहां तक बात आती है कि कैंडिडेट को छूट कितनी मिलेगी उम्र में, तो छूट आपको पाँच साल की छूट मिलेगी, एस सी एस टी को और ओबीसी को तीन साल मिलेगी। और ये पर्टिकुलर आपके लिए यहाँ पर रूल रेगुलेशन इन्होंने दे रखे हैं। एग्जामिनेशन की बात करते हैं तो एग्जामिनेशन फीस है वो यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये यानी अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस और ओबीसी को पे करना होगा, और जो पोस्ट ए है उसके लिए, पोस्ट बी और सी के लिए आठ सौ रुपये पे करना होगा। एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स और वीमेन और एक्स सर्विसमैन और रेगुलर जो CBSE एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए कोई भी फीस यहाँ पर नहीं रखी गई है। ये आप सबको ध्यान रखना होगा। जो मोड ऑफ पेमेंट है वो आपका ऑनलाइन मोड रहेगा, आप अपना debit card, credit card, net banking के जरिए अपनी पेमेंट कर सकते हैं, राइट। तो ये आपको समय रहते हुए अपना फॉर्म भरना होगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। ऑप्शन ऑफ पोस्टिंग के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी दे रखी है। कोई भी कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे तो आपको गलत मिस्टेक्स नहीं करनी है। अब जहां तक बात आती है scheme of examination and the detail of syllabus की बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको सिलेबस के बारे में जानकारी दे रखी है। जैसे कि जो सीबीटी टेस्ट होगा उसमें आपको हंड्रेड टेस्ट दिए, हंड्रेड मार्क्स दिए जाएंगे। ये सेक्रेटरी की बात करते हैं तो सेक्रेटरी का यहाँ पर पर्टिकुलर जो उसका सिलेबस है वो दे रखा है आपको। इसके अलावा आईटी में जो सेक्रेटरी उसके लिए सिलेबस दे रखा है, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं सभी लोग, राइट। इसके अलावा जो बात करते हैं एनालिस्ट, एनालिस्ट का भी यहाँ पर पर्टिकुलर या नंबर ऑफ क्वेश्चन 125 और मार्क्स आपको 250 रहेंगे, ये भी आपको पूरी जानकारी दे रखी है। अब बात करते हैं जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर में, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं सिलेबस के लिए, क्योंकि मैं वन बाई वन बताऊंगा तो काफ़ी डिटेल में जाना पड़ेगा। आप इसको डायरेक्टली रीड कर सकते हैं यहाँ से आप प्रॉपरली देख के। इसके अलावा सीनियर असिस्टेंट की बात करते हैं तो सीनियर असिस्टेंट में टोटल यानी आपको 150 क्वेश्चन आएंगे और जिसमें 300 नंबर का पेपर होगा, ठीक है। और इसमें वर्ड जो कि आपको स्किल टेस्ट आपका होगा वो बिल्कुल सेम होगा। स्टेनोग्राफर का दे रखा है, अकाउंटेंट का दे रखा है। आप वीडियो को पोज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं बार बार यही चीज़ कहूँगा आपको, ठीक है। अदरवाइज आप CBSE की वेबसाइट पर जाकर भी इस नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको पूरी जानकारी दे रखी है। यहाँ पर कट ऑफ की बात करते हैं तो मैक्सिमम यानी ओवरऑल जितने नंबर का पेपर होगा उसका चालीस परसेंट आपके पास अटेम्प्टेशन यानी मार्क्स होने जरूरी हैं, तभी आपका कट ऑफ में नाम आएगा, अदरवाइज आपका नेम नहीं आएगा, ठीक है। स्किल टेस्ट में तो स्किल टेस्ट आपके लिए सीनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर के लिए होगा। पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दे रखी है। एग्जामिनेशन है तो एग्जामिनेशन आपको यहाँ पर पर्टिकुलर दे रखा है। सीट तीन आपको चॉइसेस भरवाई जाएंगी और तीन चॉइसेस में ही आपका एग्जामिनेशन होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये आप तक पूरी जानकारी थी। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में और पसंद आ गई होगी। आप अपना फॉर्म भर सकते हैं, रेगुलर बेस की पोस्टें हैं। और आगे लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कर दो फटाफट से, ताकि सभी तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। तो अधिक जानकारी के लिए आपको नीचे दे रखा है C B S E help desk twenty nineteen at the rate Gmail dot com पर आपको मेल करना होगा। कोई ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप फर्दर वहाँ से जानकारी ले सकते हैं। आप सबने अपना बेशकीमती समय दिया, इसके लिए मैं शुक्रिया करूँगा। Thank you, good night, bye bye.